Hello everyone, Surety Center में आप सभी लोगों का स्वागत है। बिहार की परीक्षा की जो तारीख है वो नज़दीक आती जा रही है, तो उस समय सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर को देखना, क्योंकि किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं और किस तरीके से आप उसे अटेम्प्ट कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलती हैं। तो ये मैं आपके लिए लेके आया हूँ बिहार शिक्षक पात्रता 2011 का क्वेश्चन पेपर जो सामाजिक अध्ययन से संबंधित है। तो चलिए अभी देख लेते हैं, क्योंकि ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं तो ये कहीं ना कहीं आपको आगामी एग्ज़ाम में टकरा ज़रूर जाएंगे। तो देखिए, पहला क्वेश्चन है, चीन और भारत के मध्य की रेखा का नाम क्या है? तो नाम है मैकमोहन रेखा। रेडक्लिफ भारत पाकिस्तान के बीच में पाई जाती है और मैकमोहन भारत और चीन के बीच में पाई जाती है, जबकि डूरंड रेखा जो है वो अफ़गानिस्तान और भारत के मध्य पाई जाती है, पर वो अफ़गानिस्तान वाला पार्ट इस समय पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में है। इसका मतलब ये है कि वो पाकिस्तान के पास है इस समय, बट इंडिया पूरा जम्मू एंड कश्मीर क्लेम करता है। तो डूरंड रेखा जो है वो भारत और अफ़गानिस्तान के मध्य पाई जाती है। आपको मैंने बता ही दिया, रेडक्लिफ भारत और पाकिस्तान के मध्य की सीमा है। अब भारत और चीन के मध्य की जो ये रेखा है, कौन सी रेखा? मैकमोहन रेखा। थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन के साथ चलते हैं, वो आपको ज़्यादा इजी रहेगा। तो जो ये मैकमोहन रेखा है, इसका निर्धारण 1914 ईस्वी में शिमला में मैकमोहन ने के द्वारा ही निर्धारित किया गया था और इसलिए इसका नाम क्या है? मैकमोहन रेखा। रेडक्लिफ साहब ने क्या किया, भारत और पाकिस्तान के बीच की रेखा बना दी, तो इसलिए इसका नाम रेडक्लिफ रेखा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद प्रारंभिक शिक्षा को प्रत्येक बच्चे का मौलिक अधिकार बताता है? तो ये आप देखिए अनुच्छेद 21 ए, जो कि आपका अनुच्छेद 45 से लिया गया है। अगर आप ये संविधान संशोधन दो हज़ार छियासीवें संविधान संशोधन के पहले जाएंगे तो ये चीज़ें कहाँ थीं? ये चीज़ें आपके डॉक्ट्रिन ऑफ स्टेट पॉलिसी, राज्य के नीति निर्देशक तत्व के अनुच्छेद 45 में समाहित थीं और वहाँ से निकाल के इसे कहाँ डाला गया है? इसे अनुच्छेद 21 ए में समाहित किया गया है। चलिए एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो छियासीवें संविधान संशोधन वर्ष 2000 के द्वारा देश के 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था की गई है तथा इसे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 के ए के अंतर्गत मौलिक अधिकार के रूप में शामिल किया गया है। और इसके पहले ये कौन सा अधिकार था? तो ये आपका डॉक्ट्रिन ऑफ स्टेट पॉलिसी का, जो हम लोग का राज्य के नीति निर्देशक तत्व होते हैं, उसके अनुच्छेद 45 का भाग था। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
तीसरा क्वेश्चन है कि प्रगतिशील शिक्षा पद्धति होती है तो ये किससे केंद्रित होती है? तो बाल केंद्रित होती है। क्यों? क्योंकि प्रगति कोई कर रहा है तो प्रगति हमेशा कौन करेगा? अध्यापक भी प्रगति करता है, बात अलग है, पाठ्यक्रम केंद्रित, पुस्तक केंद्रित, तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा प्रगति कौन करता है? तो एक बालक जो छोटा सा होता है वो हमेशा क्या होगा? सबसे ज़्यादा प्रगतिशील होगा। तो जो प्रगतिशील शिक्षा पद्धति होती है कि बालक किस तरीके से और सीखे और कुछ नया सीखे, तो ये किससे संबंधित है? ये बाल केंद्रित होती है। हम लोग एक्सप्लेनेशन पे ध्यान देते हैं। तो प्रगतिशील शिक्षा पद्धति बाल केंद्रित होती है। इस पद्धति के अंतर्गत शिक्षण सामग्री, पाठ्य पुस्तक, शिक्षण विधि आदि सभी बालकों के अनुकूल होता है, ताकि बच्चों को आसानी से बोध हो सके तथा अधिगम प्रक्रिया तेज हो सके, जो सीखने समझने ये सारी की प्रक्रिया हो ये तेजी से हो सके। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। शिक्षा को संविधान के किस संशोधन द्वारा समवर्ती सूची में डाला गया? समवर्ती सूची आपका किसका विषय है? तो आपका समवर्ती सूची जो है सूची सात का विषय है। सूची सात जो अनुसूचियां हैं आपके कॉन्स्टिट्यूशन में, भारतीय संविधान में, उसमें अनुसूची सात जो है वो सूचियों के बारे में बताता है, जिसमें पहली अनुसूची संघ सूची है, दूसरी अनुसूची राज्य सूची है और तीसरी अनुसूची समवर्ती सूची है। तो इसी समवर्ती सूची की बात कर रहा है और समवर्ती सूची में भी जो आपका संशोधन द्वारा शिक्षा को इसमें डाला गया है, तो ये किस संशोधन द्वारा डाला गया है? तो ये बयालीसवां संविधान संशोधन डाला, डाला, द्वारा डाला गया है। पढ़ दे रहे हैं तो बयालीसवें संविधान संशोधन वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा शिक्षा, वन, जनसंख्या नियंत्रण तथा परिवार नियोजन, बाट तथा माप, जानवर तथा पक्षियों की सुरक्षा आदि विषयों को समवर्ती सूची में शामिल किया गया है। तो समवर्ती सूची का थोड़ा सा अर्थ समझ लेते हैं एक्सप्लेनेशन के साथ, ताकि अगर आपके कोई क्वेश्चन आते हैं तो वो फंसे ना। तो देखिए, संघ सूची में संघ कानून बना सकता है, राज्य सूची के जो विषय होते हैं वो राज्य कानून बना सकते हैं उस सूची पर, उस पर संघ नहीं बना सकता। बट जो समवर्ती सूची होती है उसमें दोनों कानून बना सकते हैं, संघ भी कानून बना सकती है, राज्य भी कानून बना सकती है। अब यहाँ पे ये आप बयालीसवां संविधान संशोधन देख रहे हैं, तो बयालीसवां संविधान संशोधन जो आया है आपका, इसे हम लोग मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं। अगर कभी ये पूछ दे कि मिनी कॉन्स्टिट्यूशन किसे कहते हैं, तो ये इसी बयालीसवें संविधान संशोधन को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं। और इसी कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के द्वारा आपका इक्यावन का जोड़ा गया आपके संविधान में, जो कि मूल कर्तव्य हैं। ज़्यादा लिख दिया, जो कि क्या है, मूल कर्तव्य हैं आपके। मूल कर्तव्य के बारे में बात हो रही है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, बोल्शेविक क्रांति के नायक थे तो लेनिन। आप सभी लोगों ने नाम सुना होगा लेनिन का। तो बोल्शेविक क्रांति के नायक लेनिन थे। बोल्शेविक क्रांति की शुरुआत 7 नवंबर 1917 को रूस से हुई थी। इस क्रांति के नेता नायक लेनिन थे। इसे रूस की क्रांति के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन जो है आपका वो बता रहा है मांग एवं पूर्ति का सब प्रत्यय संबंधित है। अब जरा ध्यान दीजिएगा, मांग, किसी चीज़ की मांग हो रही है और उसकी पूर्ति हो रही है, तो मांग और पूर्ति किस चीज़ से संबंधित होगा? क्या राजनीति शास्त्र? नहीं। इतिहास? नहीं। अर्थशास्त्र? हाँ अर्थशास्त्र। समाजशास्त्र भी नहीं होगा। हाँ, पहले इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। मांग एवं आपूर्ति का सब प्रत्यय अर्थशास्त्र से संबंधित है। मांग और आपूर्ति का सीधा संबंध होता है, अर्थात मांग बढ़ने पर आपूर्ति बढ़ जाती है तथा मांग घटने पर आपूर्ति घट जाती है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं कि उज्जैन नगरी बसी है, कहाँ पे बसी है? तो शिप्रा के किनारे, शिप्रा नदी है वहाँ पे बसी है। तो उज्जैन मध्य प्रदेश शिप्रा नदी के किनारे पर स्थित है। इस नदी के तट पर कुंभ स्नान का आयोजन किया जाता है। कुंभ मेला आपका इलाहाबाद में भी लगता है, प्रयागराज, और यहाँ शिप्रा नदी के किनारे भी लगता है। उज्जैन को महाकाल की नगरी भी कहा जाता है। ओके, आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन दलहन फसल नहीं है? तो आप जरा ध्यान दीजिए, चना दो पार्ट में टूटता है, मूंग भी दो पार्ट में टूटता है, अरहर की दाल जो होती है वो भी दो पार्ट में टूटती है। तो जो भी पार्ट दो पार्ट में टूट जाएगा और दलहन दाल वाली फसल होगी, तो ये क्या है? ये दलहन फसल होगी। तो चना, मूंग और अरहर दलहन फसल है, जबकि मखाना दलहन फसल नहीं है। तो यहाँ पूछ रहा है कौन सी फसल नहीं है, तो इसका आंसर क्या होगा? मखाना। तो चना, मूंग और अरहर दलहनी फसलें के अंतर्गत आते हैं, जबकि मखाना नहीं आता। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अजंता की गुफा स्थित है। तो अजंता की गुफा जो है वो महाराष्ट्र में स्थित है। अजंता की गुफाएं महाराष्ट्र राज्य के औरंगाबाद जिले में स्थित हैं। इस गुफा का निर्माण गुप्त शासकों ने करवाया था। ये क्वेश्चन आपको याद होना चाहिए कि अजंता की गुफाओं का निर्माण किसने करवाया था? तो पहले तो महाराष्ट्र में है, और किसने करवाया है? गुप्त शासकों ने। महाराष्ट्र में भी किस जगह? तो औरंगाबाद जिले में।
अगला क्वेश्चन देखते हैं कि भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण की प्रक्रिया को प्रारंभ करने का श्रेय दिया जाता है। उदारीकरण का मतलब क्या होता है कि जो बाहरी कंपनियां हैं और जिस समय आपके देश में 91 के समय में और बहुत सारी ग्लोबलाइजेशन हो रही थी, तो भारतीय कंपनियां सीमित थीं कि भारत में कोई बाहरी विदेशी जो पैसे लगते थे वो एफडीआई नहीं आती थी, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट नहीं आते थे, जो विदेशी से पूंजी भारत में आती थी वो नहीं आती थी। तो वहाँ पे भारतीय अर्थव्यवस्था का उदारीकरण किया गया और उस उदारीकरण का जो प्रारंभ का श्रेय दिया जाता है वो पीवी नरसिम्हा राव जी को दिया जाता है। और उस समय जो आपके वित्त मंत्री थे वो थे डॉक्टर मनमोहन सिंह, पूर्व प्रधानमंत्री थे। उनके माध्यम से ये अर्थव्यवस्था का उदारीकरण की नीति अपनाई गई थी और तभी से आपके यहाँ जो आपका भारतीय बाज़ार है वो खोल दिया गया पूरे विश्व के लिए। इसको हम लोग ग्लोबलाइजेशन कहते हैं कि भैया ग्लोबलाइजेशन हो गया, अब बाहरी कंपनियां भी भारत में आकर काम कर सकती हैं और पैसे लगा सकती हैं। तो ये 91 का दौर था, 1991 का दौर। उस समय इसका मेन श्रेय किसको दिया जाता है? पीवी नरसिम्हा राव जी को। तो अगर हम लोग पढ़ लेते हैं तो कंप्लीट तो हो ही गया है। चलिए आगे देख लेते हैं। मराठा शिवा शासक शिवाजी का जन्म हुआ था, तो इनका जन्म हुआ था 1627 ईस्वी में। ये एक हिस्ट्री का है और फैक्ट का क्वेश्चन है। तो मराठा साम्राज्य के संस्थापक छत्रपति शिवाजी का जन्म 1627 ईस्वी में शिवनेर के दुर्ग में हुआ था। शिवाजी की माता का नाम जीजाबाई तथा पिता का नाम शाहाजी भोसले था। शिवाजी के राजनीतिक गुरु जो थे वो दादा कोंडदेव तथा धार्मिक गुरु रामदास थे। ये आपको याद होना चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अब बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन, सामाजिक अध्ययन का अर्थ क्या है? तो सामाजिक अध्ययन का सीधा सा अर्थ समाज का अध्ययन है, पारिवारिक अध्ययन होगा नहीं, पर्यावरण अध्ययन होगा नहीं। चलिए इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। तो सामाजिक अध्ययन के अंतर्गत समाज की संरचना एवं विकास का अध्ययन किया जाता है। ये नाम याद रख लीजिएगा, एम पी मुफात के अनुसार सामाजिक अध्ययन ज्ञान की वह क्षेत्र है जो युवकों को, जो आपकी युवा पीढ़ी है, उनको आधुनिक सभ्यता के विकास को समझने में सहायक होती है। क्योंकि आपने देखा होगा कि पहले सिंधु घाटी सभ्यताएं थीं, इसके बाद और भी सभ्यताएं आईं, तो वो सभ्यता करते करते आज हम लोग जिस सभ्य समाज में जिंदा हैं, ये क्या हो रही है, दिन ब दिन ग्रोथ कर रही है, दिन ब दिन कुछ न कुछ इसमें नया हो रहा है। तो हमारी जो युवा पीढ़ी है वो क्या कर रही है, अगर सामाजिक अध्ययन का वो ज्ञान लेते हैं तो उनको ये पता होगा कि हमारा समाज किस ओर विकास कर रहा है और उसे समझने में उनके सहायता इस सामाजिक अध्ययन के पेपर से मिलती है।
अगला क्वेश्चन, सामाजिक विज्ञान का अध्यापक निर्माता है। अब सामाजिक विज्ञान, फिर वही वाली चीज़ हो रही है कि सामाजिक अध्ययन, जो सामाजिक हम लोग अध्ययन कर रहे थे तो सामाजिक विज्ञान भी उसको हम लोग नॉर्मली शब्दों में बोल लेते हैं, तो वो जो उसका अध्यापक है वो किस चीज़ का निर्माण करता है? तो क्या परिवार का निर्माण करता है? नहीं। राजनेताओं का? नहीं। अर्थव्यवस्था का? नहीं। वो निर्माण करेगा राष्ट्र का। क्यों? क्योंकि वो युवाओं को बता रहा है कि आधुनिक सभ्यता किस ओर जा रही है। तो जब भी कोई आपका युवा वर्ग इस चीज़ को जानेगा कि हमारा समाज किस तरीके से विकास कर रहा है, किस तरफ जा रहा है, तो वो क्या होगा? वो राष्ट्र के बढ़ाने में, राष्ट्र को योगदान करने में उसका पूरा का पूरा हाथ रहेगा। इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं या एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं कि सामाजिक विज्ञान का अध्यापक राष्ट्र का निर्माता है, क्योंकि सामाजिक विज्ञान के अध्ययन के द्वारा अध्यापक बालकों में लोकतंत्र की भावना, एकता की भावना, सौहार्द की भावना आदि की भावनाओं का विकास करता है। यहाँ तक आपको क्लियर होगा, जो राष्ट्र के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। यही चीज़ मैंने आपको एक्सप्लेन की थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आइए। अगला क्वेश्चन है कि समाज की प्रयोगशाला माना जाता है, तो समाज की प्रयोगशाला किसको माना जाएगा? इतिहास को। अब देखिए, अर्थशास्त्र समाज की प्रयोगशाला में आ नहीं सकती, भूगोल भूगोल अलग विषय है, साहित्य भी अलग विषय है। बच कौन रहा है? क्योंकि हम लोग इतिहास को खंगालते हैं कि इतिहास में क्या था पहले समाज में और आज के समाज में क्या है, तो ये हम लोग खंगालते किसको हैं? पूर्व इतिहास को खंगालते हैं। तो हम जो भी चीज़ें पहले हो चुकी हैं उन्हीं पे अध्ययन करके आगे की प्रगति देखते हैं। तो समाज की प्रयोगशाला क्या मानी जाएगी? इतिहास मानी जाएगी। तो समाज की प्रयोगशाला इतिहास को कहा जाता है, क्योंकि इतिहास के द्वारा समाज की संरचना एवं इसके विकास के क्रम को समझा जा सकता है। अगला देखते हैं। अगला बता रहा है अध्यापक को कक्षा शिक्षण का प्रारंभ करना चाहिए। अब यहाँ पे देखिए चार ऑप्शन है। छात्रों का हालचाल पूछकर, कैसे हैं भाई सभी लोग, बच्चे ठीक ठाक हैं। सेकंड नंबर, पूर्व ज्ञान से संबंधित प्रश्न पूछकर, नए पाठ की घोषणा कर कर या नए पाठ की विषय वस्तु से प्रश्न पूछकर। अब देखिए यहाँ पे आपके पास आंसर है, बट इसको मैं थोड़ा सा और एक्सप्लेन करूँगा। आप किस तरीके से एक्सप्लेन करूँगा, जब भी आप कभी छोटे बच्चे रहे होंगे और अगर आपके पास टीचर आते हैं नए नए या फिर कोई भी पुराने भी टीचर आते हैं और क्लास में खड़े होते हैं, अगर वो नए पाठ के विषय वस्तु के से प्रश्न पूछ लें जो आपको पता भी नहीं, तो क्या आप उसका आंसर दे पाएंगे? नहीं दे पाएंगे। तो इसको आप अपने से ही काट लीजिए, क्योंकि कोई ऐसा क्वेश्चन आप आंसर दे ही नहीं पाएंगे जो आपने पढ़ा ही नहीं।
अब सेकंड नंबर, छात्रों से हाल चाल पूछकर। टीचर हैं वो, टीचर कभी छात्रों से हाल चाल नहीं पूछते कि भैया कैसे हैं, सभी ठीक ठाक, तो हाल चाल भी नहीं पूछेंगे क्योंकि सभी बच्चे वहाँ पे ज्ञान के मंदिर में आए हैं, शिक्षा लेने आए हैं। अब नए पाठ की घोषणा करके, अभी बच्चा बैठा ही है उसको तब तक आके कोई बोल देता है आज से हम लोग ये नया पाठ चालू करने वाले हैं, तो क्या हुआ, उसको टेंशन होगी पुराना वाला पाठ तो समझ ही नहीं आया, इतने दिन से पढ़ रहे हैं और नए पाठ आ गए, तो ये क्या, तो नए पाठ की घोषणा कर कर भी नहीं, तो फिर बचा क्या, पूर्व ज्ञान से संबंधित प्रश्न पूर्व करके पूछकर जो बच्चों को पहले ज्ञान हुआ है, जो पहले उनको पता है उसके बारे में पूछेगा टीचर, आएगा कहेगा बच्चों आप लोग को क्या क्या जानते हैं, आप लोगों ने क्या क्या पढ़ा हुआ है, तो ये सबसे सुटेबल आंसर। देखिए आपके पास आंसर ये सारे कोई ऐसे नहीं है कि आपको ये चीज़ें होंगी ही होंगी, बट ये आपका सबसे सुटेबल आंसर है और ऐसा ही होना भी चाहिए। जो एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं कि कला शिक्षण प्रारंभ करते समय शिक्षक को अपने कौशलों का प्रयोग करते हुए छात्रों से पूर्व ज्ञान पर आधारित प्रश्नों को पूछना चाहिए। इससे छात्रों को विषय वस्तु से संबंधित जिज्ञासा उत्पन्न होती है तथा छात्र स्वयं को विषय वस्तु से समायोजित कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन आते हैं, सामाजिक विज्ञान के अध्ययन में ग्लोब का उपयोग आवश्यक है, तो किस लिए वो आवश्यक है? तो ग्लोब आप सभी लोगों ने देखा होगा कि ये मैं बना दे रहा हूँ ऐसा ग्लोब थोड़ा छोटा सा, और ये ग्लोब देखिए ये हो गया ग्लोब। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे इंडिया भी है, अफ्रीका भी है, अमेरिका भी है, नॉर्थ अमेरिका भी है, साउथ अमेरिका भी है, ऊपर यूरोप और रशिया वशिया सारे ये हैं। तो हम लोग बचपन में ग्लोब बहुत चलाते थे, कहीं भी मिल जाता था तो देखते थे अच्छे से कि यार ये गोल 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 गोल। तो ये ग्लोब किस लिए हम लोग देखते थे? तो बचपन में तो भाई क्यूरियोसिटी के लिए देखते थे कि क्या है ये। बट जब हमें टीचर दिखाएगा तो क्या-क्या दिखाएगा, दिन रात को समझने का प्रयत्न करने के लिए लाइट जला के हम लोगों ने बचपन में कई बार ग्लोब पे प्रयोग किया है कि आधी दूर छाँव आधी दूर दिन होता था। दूसरा, पृथ्वी का आकार बताने हेतु बच्चों को अगर पृथ्वी का आकार नहीं पता तो उसको कैसे बताएगा, देखो भाई बच्चे ये गोल पृथ्वी है आपकी। तीसरा, स्थल जल का अनुपात बताने के लिए अगर वो पूरा गोल ग्लोब गोल गोल घुमाए तो उसमें क्या दिखेगा, उसमें सेवेंटी परसेंट पानी ही दिखेगा। तो वो क्या बताएगा, देखिए इतना परसेंट जल ही है इसमें। तो इसका जो सबसे उपयुक्त आंसर क्या होगा, सबसे उपयुक्त आंसर सभी होगा। तो अब इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं कि ग्लोबल ग्लोब का प्रयोग सामाजिक विज्ञान के भूगोल विषय के समझने के लिए सर्वोत्तम शिक्षण सामग्री है।
ग्लोब पृथ्वी का त्रिविमीय प्रतिरूप होता है, इसका मतलब थ्री डी, जो आप थ्री डी में कहते हैं। इसके द्वारा पृथ्वी से जुड़े सभी तथ्य जैसे दिन रात का होना, मौसम परिवर्तन, स्थल जल अनुपात तथा पृथ्वी के आकार एवं स्थिति को आसानी से समझा जा सकता है। आपको ये भी क्लियर हो गया होगा। अब हम लोग चलते हैं सत्रहवें क्वेश्चन पे। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही युग्म नहीं है? ओके, तो अब बॉक्साइट, एल्युमिनियम, अभ्रक, विद्युत, ये दो तो मुझे लग रहा है कि सही होगा। अब चलिए अगला देखिए, कोयला पेयजल, ये देखिए कोयला पेयजल, कोयला का पेयजल से कोई संबंध दिख रहा है? मेरे ख्याल से तो नहीं दिख रहा है। बलुआ पत्थर भवन निर्माण, ये भी दिख रहा है। तो आपके पास आंसर पहले से ही मौजूद है कि कोयला और पेयजल का कोई लिंकअप नहीं दिख रहा है, क्योंकि अगर एल्युमिनियम है तो बॉक्साइड है और बलुआ पत्थर है तो भवन निर्माण है, तो कोयला पत्थर किसी प्रकार से पेयजल से संबंधित नहीं है। जैसे कि विकल्प बॉक्साइड एल्युमिनियम के अयस्क के रूप में, अभ्रक विद्युत के लिए यूज़ होता है और अभ्रक में पूरा आपका इंडिया नंबर एक है, ये आपको याद होना चाहिए। अभ्रक विद्युत के कुचालक के रूप में तथा बलुआ पत्थर भवन निर्माण के रूप में संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा वर्षण का रूप नहीं है? तो वर्षण का रूप कौन नहीं है? तो वर्षा तो है ही है। ओस भी एक तरीके से आपको लगता है जिस समय ओस पड़ती है कि वर्षा ही हुई है। हिमपात, तो हिमपात का अर्थ यही है कि बारिश इतनी ज़्यादा ठंड में वो बर्फ़ के रूप में कन्वर्ट हो गई, तो हिमपात भी उसी तरीके का रूप है, वर्षण का ही रूप है। पर आंधी, आंधी सिर्फ आए और वर्षा न हो तो ये वर्षण का रूप है तो नहीं है। तो वर्षा हो, ओस और हिमपात वर्षण से संबंधित, परंतु आंधी हवाओं की तेज गति के बहने को कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पृथ्वी पर सबसे अधिक जल पाया जाता है। अब ये क्वेश्चन अगर आप देखेंगे तो महासागरों में, नदियों में कितनी नदियां होंगी, अंटार्कटिका में तो कितनी ज़्यादा बर्फ़ जमी होगी, झीलों में तो कितनी झीलें होंगी, महासागर जो आपके बड़े-बड़े प्रशांत महासागर हैं, हिंद महासागर हैं, इन सारी चीज़ों में तो पृथ्वी के कुल भाग का टू बाई थर्ड भाग जल उपस्थित है। इसमें से मात्र 2.5% जल ही पीने योग्य है, जो झरने, नदियों तथा झीलों में पाए जाते हैं। शेष सभी जल महासागरों में पाए जाते हैं, जो खारा होने के कारण पीने योग्य नहीं है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, चलिए, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान की विशेषता है? भारतीय संविधान की बात कर रहा है तो यह सबसे विशाल है, तो इसमें कोई डाउट नहीं कि तीन सौ पंचानवे अनुच्छेदों के साथ ये विश्व का सबसे बड़ा संविधान है। और ये इतना बड़ा इसलिए भी है क्योंकि इसमें संघ के बारे में अलग से चर्चा की गई है और राज्य के बारे में अलग से चर्चा की गई है और साथ में फिर इन दोनों को कंबाइन करते हुए भी चर्चाएं की गई हैं। अगर आप देखेंगे संघ के लिए राष्ट्रपति, मंत्रिमंडल, प्रधान, वो मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री और इसके बाद फिर संघ की न्यायपालिका सुप्रीम कोर्ट। फिर अगर राज्य के बारे में बात करेंगे तो राज्य के लिए राज्यपाल, फिर मुख्यमंत्री, फिर वहाँ के लिए हाई कोर्ट्स, ये सारे प्रावधान अलग-अलग किए गए हैं। तो ये बहुत विशाल है। चलिए अब इसके बारे में ज़्यादा डिटेल नहीं बात करेंगे। दूसरा, इसके अनेक देशों के संविधानों से प्रावधान लिया गया है। तो जिस समय आप संविधान के स्रोत देखेंगे तो आप देखेंगे कहीं ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है, कहीं जर्मनी से लिया गया है, कहीं आयरलैंड से लिया गया है, कहीं यूएसएसआर से लिया गया है, तो बहुत सारा यूएसए से लिया गया है। यह लचीला है। हाँ, लचीला का अर्थ क्या हुआ कि कॉन्स्टिट्यूशन में क्या अमेंडमेंट आसानी से हो सकते हैं। तो देखिए, कुछ ऐसे प्रावधान हैं जिसमें बहुत आसानी से अमेंडमेंट हो जाते हैं और संशोधन हो जाते हैं, पर कुछ क्या होता है थोड़े से कठोर भी होते हैं, बहुत कम जगहों पे कठोर हैं बहुत ज़्यादा। तो यह लचीला भी है, हाँ मानते हैं लचीला है, तो इसमें आंसर होगा उपयुक्त सभी। तो इसमें पूरा अभी हम लोग चलिए डिटेलिंग पढ़ लेते हैं कि उपरोक्त सभी कथन भारतीय संविधान की विशेषताएं हैं। यह विश्व का सबसे विशाल संविधान है। कठोरता एवं लचीलेपन का समन्वय भी है। अनेक देशों के संविधान से प्रावधानों को ग्रहण किया गया है। मौलिक अधिकारों को संरक्षित किया गया है और संसदात्मक यानी संसदात्मक व्यवस्था का उल्लेख भी किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि भारतीय सेना के तीन अंगों का प्रमुख होता है। इसका आंसर सभी को पता होना चाहिए, राष्ट्रपति। आपका जो राष्ट्रपति होता है, जिसे आप इलेक्ट तो नहीं करते, जो आपके राष्ट्रपति होते हैं वो सदैव तीनों सेनाओं के प्रमुख होते हैं। तीनों सेनाओं में सबसे बड़ा पद अगर किसी का माना जाता है तो राष्ट्रपति का। आपने कभी देखा होगा राष्ट्रपति चलते हैं तो पीछे आपके एयरफोर्स के जवान होंगे, कभी-कभी आपने देखा होगा कि उसके पीछे सैन्य नौसेना के जवान होंगे, नहीं तो थल सेना के। तो राष्ट्रपति के पीछे ये सारे के सारे सिक्योरिटी पर्सनल्स होते हैं। क्यों होते हैं? कि सुरक्षा के लिए होते हैं और ये तीनों सेनाओं के प्रमुख हैं इसलिए भी होते हैं। तो भारत का राष्ट्रपति भारत के तीनों सेनाओं जल, थल एवं वायु का अध्यक्ष होता है।
अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ये है बाईसवां क्वेश्चन कि भारत का एकमात्र क्रियाशील ज्वालामुखी है। देखिए भारत आपको अगर आपने देखा होगा इस तरीके से है, तो भारत के यहाँ मेन स्थल पर कोई ज्वालामुखी नहीं है। ज्वालामुखी की जो बेल्ट होती है वो प्रशांत महासागरीय क्षेत्र में होती है, बट यहाँ भारत में एक ही क्रियाशील ज्वालामुखी है जो कि कहाँ पे है, ये अंडमान निकोबार का जो क्षेत्र समूह है बैरन द्वीप, वहाँ पे इसका ज्वालामुखी है और वो एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी आपका भारत में है। तो इसका आंसर क्या होगा, अंडमान निकोबार द्वीप समूह। तो भारत का एकमात्र क्रियाशील ज्वालामुखी बैरन है जो कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चलिए क्वेश्चन नंबर तेईस है कि प्रजातंत्र को जनता का जनता के लिए जनता के द्वारा शासन किसने कहा था? ये जो कहा गया है ये अब्राहम लिंकन ने कहा है, यूएसए के, जिस समय कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में बात हो रही थी तो उसके लिए यहाँ पे अमेरिका के राष्ट्रपति थे, उन्होंने ये बोला कि जो ये प्रजातंत्र होता है ये जनता का, जनता के लिए और जनता के द्वारा शासन होता है। तो चलिए एक्सप्लेनेशन देखते हैं। अब्राहम लिंकन अमेरिका के राष्ट्रपति थे। लिंकन ने प्रजातंत्र की परिभाषा इस प्रकार दी कि प्रजातंत्र जनता का, जनता के द्वारा और जनता के लिए शासन है। अगला क्वेश्चन है, सेलुलर जेल को किस नाम से जाना जाता है? तो काला पानी। और ये कहाँ पे है काला पानी? तो काला पानी कुछ नहीं होती थी, मेन लैंड जो आपकी ये भारत है, यहाँ पे जब पहले आपका ब्रिटिश रूल था, जब तक आपका देश आज़ाद नहीं हुआ था, तो जो आईपीसी थी, आईपीसी में काला पानी की सज़ा भी थी। तो जब भारत आज़ाद हो गया तो काला पानी की सज़ा हटा दी गई इंडियन पिनल कोड से, भारतीय दंड संहिता से इसकी ये हटा दी गई। अब ये काला पानी की सज़ा रह नहीं गई। और ये करते क्या थे, ये भेज देते थे अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर, तो ये मेन लैंड से इतनी दूर होता था ये कभी कोई वापस लौट के नहीं आता था, तो इसी को काला पानी की सज़ा बोला जाता था। तो ये काला पानी जो सज़ा थी ये क्या थी, सेलुलर जेल में के नाम से जाना जाता है। अब चलिए इसके एक्सप्लेनेशन को देख लेते हैं। इस सेलुलर जेल को काला पानी के नाम से जाना जाता है। यह जेल अंडमान निकोबार द्वीप समूह के पोर्ट ब्लेयर में स्थित है। अंग्रेजी शासनकाल में यहाँ पर कैदियों को रखा जाता था। अगला क्वेश्चन, अब ये देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि किस जानवर को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है। हर कोई आंसर लगा देगा ऊँट। तो क्यों कहा जाता है? क्योंकि ऊँट के जो पैर होते हैं वो गद्दीदार होते हैं, इस कारण रेगिस्तान में वो आसानी से चल सकता है और साथ ही साथ भोजन एवं जल को संचित रखने की क्षमता के कारण रेगिस्तान में कई दिनों तक बिना भोजन एवं जल के रह सकने वाला जीव कौन सा है आपका? ऊँट है। अगला क्वेश्चन देखिए, हम लोग ने थोड़ी देर पहले इस पे बात की थी कि सती प्रथा को समाप्त कराने की किसकी महत्वपूर्ण भूमिका थी, तो यही राजा राम मोहन राय। हमने इसके पहले जो एमसीक्यू सॉल्व कराई होंगी उसमें भी ये क्वेश्चन मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन किया था कि राजा राम मोहन राय के प्रयासों से भारत के governor general Lord William Bentinck ने अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा को समाप्त करने की घोषणा की थी। ये बहुत दिन से चल रहा था और ये अठारह सौ उनतीस में समाप्त हो गया। तथा विनिमय सत्रह, ये देखिए यक्स वी डबल ये है तो इसको हम लोग सत्रह बोलते हैं, ठीक है, सत्रहवां अधिनियम था। तो विनिमय सत्रह के द्वारा स्त्री को सती होने के कारणों को अवैध ठहरा दिया गया और सती प्रथा को बैन कर दिया गया था। अगला क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म भारत से निकलकर किन देशों में गया? तो ये सभी जगह पे गया। जापान भी गया, जापान में बौद्ध धर्म माना जाता है, चीन में सबसे ज़्यादा बौद्ध धर्म माना जाता है और कोरिया में भी बौद्ध धर्म माना जाता है। सिर्फ और सिर्फ इंडिया है जहाँ पे बौद्ध धर्म उतना प्रचार प्रसार आपको देखने को नहीं मिलता, बाकी इन सभी देशों में बौद्ध धर्म भारत से ही निकल कर गया है। तो सभी देशों में बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार हुआ। गौतम बुद्ध ने बौद्ध धर्म के प्रसार के लिए अनेक देशों, चीन, नेपाल, श्रीलंका, अफगानिस्तान आदि में अपने शिष्यों को भेजा। बुद्ध के इन कार्यों को मौर्य शासक अशोक ने आगे बढ़ाया। आपको जो मैंने पिछला अभी वीडियो बनाया होगा, अगर वो आपने देखा नहीं होगा तो आप जाएंगे वहाँ देखेंगे, मैंने इन सारे चीज़ों को एक्सप्लेन किया है और वो भी ये सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं। दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत में प्रथम परमाणु परीक्षण किया गया। तो आप सभी को याद होगा कि 18 मई 1974 में इंदिरा गांधी जी के कार्यकाल में पोखरण राजस्थान में सबसे पहला परमाणु परीक्षण किया गया और इसका नाम क्या था? हंसते हुए बुद्धा, जिसे हम लोग स्माइलिंग बुद्धा के नाम से जानते हैं। ये इसका कोड नेम था, परीक्षण का कोड नेम। बाद में फिर अटल बिहारी वाजपेयी जी ने अब्दुल कलाम आज़ाद जी के नेतृत्व में फिर से पोखरण परीक्षण किया था, जिसे स्माइलिंग बुद्धा टू नाम दिया गया था। अब बात कर लेते हैं अगला, बिस्मिल्लाह खां संबंधी हैं। तो बिस्मिल्लाह खां शहनाई वादक थे और ये आपके बनारस घराने से संबंधित हैं, ये अब मर गए। तो ये बहुत बड़े उस्ताद थे बिस्मिल्लाह खां शहनाई वादन से। तो अब अगले क्वेश्चन पे देख लेते हैं कौन सा क्वेश्चन है हमारे पास। अगला क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य गुरु के गुरु थे। चंद्रमुक्त चंद्रगुप्त मौर्य के कौन से गुरु थे? तो चाणक्य जो थे वो चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु थे। तो मौर्य वंश के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु चाणक्य थे। चाणक्य का नाम आप सभी लोगों ने सुना होगा और इनका जो मूल नाम था वो विष्णुगुप्त था। कभी कभी पूछता है कि चाणक्य का मूल नाम क्या था, तो ये आपको याद होना चाहिए विष्णुगुप्त। इन्हें कौटिल्य के नाम से भी जाना जाता है। अब चाणक्य ने राजनीतिक पर आधारित अर्थशास्त्र नामक पुस्तक की रचना भी की थी। इन्हें भारत का मैकियावेली भी कहा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये भारत का सबसे ऊंचाई पर स्थित नागरिक हवाई अड्डा कौन सा है? तो ये आपका हवाई अड्डा लेह है। तो भारत का सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित नागरिक हवाई अड्डा लेह लद्दाख में स्थित है। अगर आपने कभी लद्दाख घूमा हो तो और एरोप्लेन से गए हो, प्लेन से, तो आप इसी हवाई अड्डे पे लैंड करते हैं। आपको पहाड़ दिखेंगे और पहाड़ के बीच में एक छोटी सी जगह है जहाँ पे ये हवाई अड्डा है। चलिए आगे देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, सबसे कम श्रमिकों की आवश्यकता वाला उद्योग है? तो इस्पात उद्योग। यहाँ पे क्या है कि इस्पात उद्योग में सबसे कम श्रमिक लगते हैं, क्योंकि वस्त्र उद्योग में भी श्रमिक ज़्यादा होंगे। कृषि में तो आपने देखा होगा, अगर बेरोजगारी की बात करें तो यहाँ पे छिपी हुई बेरोजगारी भी दिखती है। रेलवे में बहुत सारे लोग लगते हैं। तो जो इस्पात उद्योग दिख रहा है आपका, वहाँ पे सबसे कम श्रमिकों की आवश्यकता होती है। अब देखिए, जनगणना की बात तो अगर होने वाली है तो जनगणना में आपको याद होगा कि अभी तक कोई नई जनगणना नहीं हुई है, तो 2011 की जो जनगणना है वही हमारी अभी तक चल रही है। तो उसके अनुसार 2011 के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता वाला प्रदेश कौन सा है? तो आप आंख बंद कर कर केरल को लगा सकते हैं और केरल में सबसे ज़्यादा महिला साक्षरता दर भी है। अब इसको और एक्सप्लेन कर लेते हैं हम लोग, एक्सप्लेनेशन इसका देख लेते हैं कि 2011 जनगणना के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता वाला राज्य केरल चौरानवे परसेंट के साथ है, यानी यहाँ पे चौरानवे परसेंट लोग साक्षर हैं।
सबसे कम साक्षरता वाला राज्य बिहार है जो 61.8 परसेंट है। महाराष्ट्र की साक्षरता 82.3 परसेंट है और गुजरात की साक्षरता 78 परसेंट है। अगर केरल की बात करें तो केरल में सबसे ज़्यादा महिला साक्षरता दर भी है, ये हमेशा याद रखिएगा। अब सर्च इंजन क्या है? आपने गूगल पे सर्च किया होगा, यूट्यूब पे भी आप वीडियो सर्च करके ही देखते होंगे। तो सर्च इंजन क्या है? क्या क्या ये खोजी वाहन है? तो ऐसा हो नहीं सकता। खोजी मोटर है, ये हो नहीं सकता। ये सभी हैं तो ये भी नहीं। तो इंटरनेट पर आप क्या जो भी खोजते हैं वो किसके माध्यम से आप खोजते हैं? अगर आपने यूट्यूब पे कुछ सर्च किया तो वो भी एक सर्च इंजन है, गूगल पे आपने सर्च किया तो वो भी एक सर्च इंजन है। तो सर्च इंजन इंटरनेट पर खोजने के लिए है और इंटरनेट पे आप कुछ भी खोजते हैं, गूगल पे कुछ भी खोजते हैं तो गूगल भी एक सर्च इंजन है। यूट्यूब भी एक यूट्यूब स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म है जो search engine based optimise based है। ठीक, अब चलिए इसके एक्सप्लेनेशन में बात कर लेते हैं कि इंटरनेट खोजी को सर्च इंजन की संज्ञा दी जाती है। इसके माध्यम से एक स्थान पर बैठे-बैठे विभिन्न जानकारियां कंप्यूटर के माध्यम से प्राप्त कर सकते हैं। गूगल, मोजिला, फॉक्स, बिग प्रमुख सर्च इंजन है। आप और भी प्लेटफॉर्म जा सकते हैं, उस पर भी आपको सभी को आपको सर्च इंजन मिल जाएगा। चुनाव आयोग का मुख्यालय कहाँ है? तो सबसे बढ़िया जगह आपकी दिल्ली, वहाँ के अलावा कहाँ जाएगा? तो चुनाव आयोग का जो मुख्यालय है नई दिल्ली में स्थित है। और चुनाव आयोग एक संवैधानिक संस्था है, यही चुनाव करवाती है। इसका प्रमुख कार्य क्या-क्या है? चुनाव कराना। यह तीन सदस्यीय संस्था है जिसमें एक मुख्य चुनाव आयुक्त और दो चुनाव आयुक्त होते हैं। और मुख्य चुनाव आयुक्त इतनी आसानी से हटाया भी नहीं जा सकता। आपको अगर कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में जानना है तो कॉन्स्टिट्यूशन की लेक्चर्स आपकी पेड कोर्स में चल रही हैं, आप चाहें तो डेमो लेक्चर्स वहाँ पे ऊपर जाके देख सकते हैं अन्य वीडियो की, और कॉन्स्टिट्यूशन की आपकी सारी की सारी सीरीज़ वहाँ पे चल रही है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो अगला और आखिरी क्वेश्चन है आज के इस वीडियो का कि कौन सी संस्था बैंकों के कामकाज पर नियंत्रण रखती है? तो देखिए सबसे बड़ी, जो नहीं लोग बोलते हैं बैंकों का बैंक, कोई तो होगा बैंकों का बैंक, तो भारत में बैंकों का बैंक कौन है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है बैंकों का बैंक। सीबीआई ये हो नहीं सकती, बैंक की है नहीं, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन है सीबीआई। सरकार भी नहीं है, सरकार को अपने काम है। तो बैंकों का कौन है? Reserve bank of India. इसके एक्सप्लेनेशन की बात कर लेते हैं। तो रिजर्व बैंक आरबीआई की स्थापना बैंकों पर नियंत्रण तथा आवश्यक दिशा निर्देश देने के उद्देश्य से की गई थी। अब क्या रिजर्व बैंक में आप खाता खोल सकते हैं? नहीं खोल सकते हैं। ये आम पब्लिक के लिए नहीं है, ये सिर्फ बैंकों के लिए है।
आरबीआई की स्थापना 1 अप्रैल 1935 में हुई थी तथा 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कर दिया गया, क्योंकि यहाँ तक अपना देश आज़ाद हो चुका था। तो ये आपके कुछ क्वेश्चन हैं, अभी इसका 50% पार्ट बचा हुआ है आपके इस पेपर का। तो अगर आपको सेम वीडियो ऐसे ही चाहिए जैसा मैंने पढ़ाया है तो आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, और अगर आपको ऐसे वीडियो और चाहिए तो प्लीज़ कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा, जिससे मैं और आपके लिए ऐसे वीडियो ला सकूं। और बिहार के पेपर के लिए आप सभी लोग तैयार रहिए, अपना ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन ज़रूर देखिएगा। एक दो बार अगर आप इस क्वेश्चन पेपर को देख लेते हैं तो मेरे ख्याल से आपको कुछ और पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ मैं इसकी पीडीएफ प्रोवाइड करा दूँगा। जो मैंने ये अभी आपको पीडीएफ पढ़ाई है, ये पीडीएफ मैं आपको वहाँ प्रोवाइड करा दूँगा। तो आपको और कोई जानकारी चाहिए होगी तो आप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में नंबर पर कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।